हेलो स्टूडेंट्स, हमने अपना फर्स्ट चैप्टर अकाउंट्स का स्टार्ट किया हुआ है, जिसका नेम है accounting for partnership basic fundamentals. हमने इसकी जनरल एंट्रीज कर ली थी और ये प्रोफॉर्मा कर लिया था profit and loss appropriation account का। I hope आप सभी ने इसको क्लियर कर लिया होगा, ये रिवाइज कर ली होंगी। आज हम इसका फर्स्ट सम देखते हैं क्या है। Ajay and Sanjay are partner in a firm sharing profit and losses equally. जो अजय हैं और संजय हैं दोनों प्रॉफिट एंड लॉस को इक्वली बांटते हुए पार्टनर हैं और वन फर्स्ट जनवरी को उनकी जो कैपिटल है वो ट्वेंटी थाउजेंड है अजय की और टेन थाउजेंड है संजय की। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना बोला गया है, फाइव परसेंट देना है इनको पर एनम और from profit prior to division therefore thereof the net profit for the year ending thirty first December two thousand nine before allowing interest on capital amounted. Interest on capital कितना बोला गया, एट थाउजेंड। और इसकी जर्नल एंट्री बनानी और परफॉर्मा बनाना है। सबसे पहले इन्होंने क्या बोला है कि प्रॉफिट एंड लॉस को इक्वली बांटते हैं और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इनको कितना देना है, फाइव परसेंट। अब इनकी जो कैपिटल थी इनके ऊपर ही हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे। अजय की कितनी थी, ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। ये ट्वेंटी थाउजेंड जो है अजय की थी, इस ट्वेंटी थाउजेंड का फाइव परसेंट कितना होगा बच्चे, वन थाउजेंड होगा, ठीक है। ये तो I hope सभी को करके करना आता ही होगा, फिर भी आप देख लीजिए। ट्वेंटी थाउजेंड का फाइव परसेंट ऐसे करेंगे, फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा, मीन्स ये वन थाउजेंड क्या आ गया, उसका इंटरेस्ट आ गया कैपिटल के ऊपर। इसी तरह से हम संजय का भी निकाल लेंगे, टेन थाउजेंड का five percent five hundred rupees हो जाएगा। तो जब हम इनको देंगे, ये इंटरेस्ट देंगे तो इनके अकाउंट में क्रेडिट करेंगे ना हम, तो इनका जो पर्सनल अकाउंट है वो क्रेडिट हो जाएगा और जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो डेबिट हो जाएगा। ये एंट्री कल मैंने करवा दी थी आपको, interest on capital account debit to Sanjay capital account to Ajay capital account. Ajay की कैपिटल में वन थाउजेंड आया था और उसका कितना आया था, फाइव हंड्रेड आया था, और टोटल ये दोनों मिला के कितना हो चुका है, फिफ्टीन हंड्रेड। अब इसके बाद हम इसको profit and loss appropriation account में सेंड करेंगे। ये जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल डेबिट किया था हमने वो यहाँ क्रेडिट कर देंगे और जो एप्रोप्रिएशन अकाउंट है वो डेबिट हो जाएगा सेम अमाउंट से, जो कि फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ था। उसके बाद इन्होंने बोला है कि जो प्रॉफिट है वो भी इनको ट्रांसफ़र करना है, तो इन्होंने जो प्रॉफिट बोला है वो कितना आया है हमारा, वो हमारा था एट थाउजेंड। इन्होंने यहाँ बोला हुआ था एट थाउज़ेंड का हमारा प्रॉफिट था। ये आपने हमेशा ध्यान रखना है, ये जो लाइन बोली गई है before allowing interest on capital means इसी में से पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, उसके बाद ये प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करना डिस्ट्रीब्यूट करना है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देखिए हमारे पास कितना बचा था, देखो आठ एट एट थाउजेंड क्या था, प्रॉफिट था, और उसमें से कितना हमने दे दिया इंटरेस्ट, ये दे दिया, रिमेनिंग कितना है सिक्सटी फाइव हंड्रेड। अब इसी को हम क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, इक्वली, इसका हाफ हाफ करके इनमें कर दिया, और ये इनके कैपिटल अकाउंट में क्या होगा, क्रेडिट होगा, profit and loss appropriation account debit हो जाएगा और इनका जो कैपिटल अकाउंट है वो क्रेडिट हो जाएंगे। इसी के बेस पर हम ये बनाएंगे profit and loss appropriation account. अब देखो पहले यहाँ क्या लिखा है, to interest on capital, Ajay की कैपिटल की थी ये है ना, इसी को यहाँ ट्रांसफ़र कर दिया और पहले यहाँ लॉस लिखेंगे सबसे पहले by net profit from the profit and loss account eight thousand था। उसके बाद जो कैपिटल हमने सॉरी इंटरेस्ट जो दिया है वो लिखेंगे फिफ्टीन हंड्रेड का, और उसके बाद जो हमारा प्रॉफिट बाकी बचा है वो सिक्सटी फाइव हंड्रेड था, जो कि हमने हाफ ऑफ करके इनमें बांट दिया। और ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि ये जो है एट थाउजेंड और एट थाउजेंड ये हमेशा इक्वल आने चाहिए। कल हम इसी तरह से सेकंड सम करेंगे, आज एक बार खुद से भी आप ये सम करके देखना। कल हम करेंगे computation of commission and computation of profit. Thank you.